दोस्तों, क्या आप Python में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं? चाहे आप स्कूल के स्टूडेंट हो, चाहे कॉलेज के स्टूडेंट हो, या फिर आप बीसी या बीटेक के स्टूडेंट हो, या फिर आप किसी प्लेसमेंट की तैयारी कर रहे हैं और आज आप में एक इच्छा जागी है कि हमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखनी है, तो ये वीडियो आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Python को स्टेप बाय स्टेप सीख सकते हैं, वो भी बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक। जी हाँ, वीडियो की शुरुआत में मैं आपको बता दूं कि Python एक एडवांस और पॉपुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसका उपयोग data science, software engineering, web development, games development और ऑटोमेशन जैसी फील्ड के अंदर होता है। अब ये सभी बातें सुनकर के आपको लग रहा होगा कि Python एक हार्ड लैंग्वेज है। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। Python सी तथा सी प्लस प्लस जैसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजों से काफी आसान लैंग्वेज है। तो चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टॉपिक हमारा क्या रहेगा? सबसे पहले हम क्या बात करेंगे कि Python लैंग्वेज है वो कब बनाई गई थी, किसने बनाई, क्यों बनाई, किस चीज से इंस्पायर होकर के बनाई थी। तो वो सभी टॉपिकों पे हम यहाँ पे चर्चा करेंगे, जिसमें सबसे पहला टॉपिक हमारा क्या रहने वाला है कि Python क्या है। Python क्या है? Python एक high level general purpose programming language है जिसका उपयोग web development, software engineering, data science, games development और ऑटोमेशन जैसी फील्ड के अंदर किया जाता है। फिर नंबर दो पे हमारे पास क्या आता है, Python को किसने बनाया और कब बनाया। तो किसने बनाया में तो क्या आएगा कि Python को GuidoVanRossum ने बनाया था। GuidoVanRossum की बात करें तो GuidoVanRossum का जन्म 31 जनवरी 1956 को नीदरलैंड में हुआ था। अब नीदरलैंड की बात करें तो नीदरलैंड यूरोप महाद्वीप का एक प्रमुख देश है। फिर बात करते हैं आगे कि कब बनाया गया था Python को। तो कब बनाया की बात आती है तो Python को 1980 के दशक में बनाया गया था। अगर एक्चुअल ईयर की बात करें तो Python को उन्नीस सौ नवासी या 1989 के अंदर बनाना स्टार्ट किया था, दिसंबर की छुट्टियों के अंदर। अब वो कैसे बनाया वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर इसको पब्लिश कब किया गया था, तो लोगों के सामने इसको पब्लिश किया गया था 27 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे या फिर 27 फरवरी सन 1991 के अंदर पब्लिश कर दिया गया था इसको। फिर उसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास क्या आता है, Python को कौन सी लैंग्वेज से इंस्पायर होकर बनाया गया। कि Python जो लैंग्वेज है इसको कोई ना कोई लैंग्वेज से इंस्पायर होकर तो बनाया गया होगा। अगर हम अपनी बात लेते हैं तो हम भी जिंदगी में कुछ नया करने की जब सोचते हैं तो किसी ना किसी चीज से इंस्पायर होकर ही करते हैं। अगर एग्जाम्पल की बात करें तो दुनिया के सबसे रईस आदमी इलोन मस्क का ही ले लेते हैं। इलोन मस्क की 2001 के अंदर रूस के एक रॉकेट डिजाइनर के साथ बहस हो गई और वो बहस से इतने आहत हुए इलोन मस्क कि उन्होंने एक साल तक कड़ी मेहनत करके रूस को टक्कर देने के लिए अपनी एक सैटेलाइट कंपनी खड़ी कर दी, जिसका नाम क्या रखा गया था, स्पेसएक्स। तो आप बताओ, अगर उस रूस के वैज्ञानिक के साथ इलोन मस्क की बहस नहीं होती तो क्या आज इलोन मस्क के पास स्पेस एक्स कंपनी होती? जी नहीं, बिल्कुल नहीं होती। तो उसी तरीके से हमारी जो Python language है, इसको भी ना किसी ना किसी लैंग्वेज से इंस्पायर होकर तो बनाया गया होगा। जी हाँ, बिल्कुल सही बात आपकी। वो लैंग्वेज कौन सी है? वो एबीसी लैंग्वेज है। एबीसी लैंग्वेज से इंस्पायर होकर इसको बनाया गया था। एबीसी लैंग्वेज को नीदरलैंड की सीडब्ल्यूआई फर्म के अंदर बेसिक और पास्कल जैसी लैंग्वेज को रिप्लेस करने के लिए बनाया जा रहा था और उसी प्रोजेक्ट के ऊपर GuidoVanRossum भी काम कर रहे थे। और GuidoVanRossum ने एबीसी लैंग्वेज की कमियों को अपने पास अलग से निकाल के रखा और जब उन्नीस सौ नवासी के अंदर दिसंबर के अंदर क्रिसमस की जब छुट्टियां हुई तो GuidoVanRossum ने अपने साथियों की एक टीम तैयार की और उस टीम के सहयोग से इन्होंने नई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे काम स्टार्ट कर दिया, जिसमें एबीसी लैंग्वेज के टॉपिक भी रहे और एबीसी लैंग्वेज की जो कमियां थी उस कमियों को भी दूर किया गया किसमें, उस नई लैंग्वेज के अंदर। और फिर उसका नाम रखा क्या, Python रखा गया था। और उसको पब्लिश कब किया गया, 27 फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर पब्लिश कर दिया था। अब कुछ लोगों का मानना था कि जो Python language है वह जावा लैंग्वेज से टॉपिक उठाए गए हैं उसके अंदर, तो ऐसा बिल्कुल नहीं था, क्योंकि जो जावा जो लैंग्वेज है, जावा जो लैंग्वेज है उसको वह पब्लिश कब हुई थी, सन 1995 के अंदर पब्लिश हुई थी, जबकि हमारी जो Python है वह कब हुई थी, सन 1991 के अंदर पब्लिश हुई थी। तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि जावा से भी टॉपिक यहां पे आए हैं। क्लियर है? फिर हम देखो नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, वो हमारा क्या है, Python का नाम Python ही क्यों रखा गया? कि Python का जो नाम है वो Python ही क्यों रखा गया, कुछ और नाम क्यों नहीं रखा गया? अगर Python के मतलब की बात करें तो Python का मतलब क्या होता है, Python का मतलब सांप होता है। जी हाँ, सांप होता है। अब आपके दिमाग में बात आ रही होगी कि GuidoVanRossum है वह क्या सांपों को ज्यादा चाहते थे या सांप उनके प्रिय थे? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं था। उस समय 1970 के दशक में नीदरलैंड के अंदर एक कॉमेडी सीरियल आता था मोंटी Python फ्लाइंग सर्कस के नाम से, और गिडो उसको बहुत ज्यादा लाइक करते थे और उसी सर्कस के नाम में से इन्होंने Python नाम निकाल करके अपनी लैंग्वेज का नाम इन्होंने Python रखा था। और कुछ नहीं है, सिर्फ इतना ही इसका मतलब है। ठीक है, क्लियर। फिर नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और वो हमारा क्या आता है, Python पॉपुलर एप्लीकेशन। मतलब Python जो लैंग्वेज है उसको कौन कौन सी पॉपुलर एप्लीकेशन में यूज किया जा रहा है। तो वो बात करें तो सबसे पहली आती है हमारी गूगल। जी हाँ, गूगल जो है वह Python को ही यूज कर रहा है। फिर दूसरी बात करते हैं तो हमारे सबसे पॉपुलर ऐप की बात करें तो यूट्यूब है, यूट्यूब भी Python language को ही यूज कर रहा है। फिर अगर इसी क्रम में बात करें तो हमारा इंस्टाग्राम आता है, इंस्टाग्राम भी Python language को यूज कर रहा है। और फिर इसी क्रम में और आगे बढ़े तो हमारा मोजिला फायरफॉक्स है और ड्रॉपबॉक्स जैसी एप्लीकेशन Python language को ही यूज करती हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं आपको यहां पर एक बात और बता दूं, इस बदलते युग के अंदर, इस बदलते जमाने के अंदर अगर आपको लोगों से दो कदम आगे रहना है तो आपको Python जैसी पॉपुलर लैंग्वेज को सीखना ही पड़ेगा। Okay friends, thanks for watch.